नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं rcn news today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर मुख्य समाचार के बारे में। वीडियो को पूरा देखने के पहले वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। वीडियो को आप सबसे पहले देख
पहली खबर डीएलएड 2021 को लेकर है। डीएलएड 2021 में आवेदनों की संख्या काफ़ी कम है। अगर हम पाँच साल का रिकॉर्ड देखें तो ऐसा प्रतीत होता है कि डीएलएड से छात्रों का मोह भंग हो गया है और बीएड के प्रति रुझान बढ़ा है। मैं आपको बताना चाहता हूं, डीएलएड प्रशिक्षण 2021 के लिए अंतिम तिथि 17 सितंबर 2021 निर्धारित की गई थी। कुल दो लाख चालीस हज़ार दो सौ बानवे आवेदन अंतिम रूप से भरे गए हैं, जबकि दो लाख बयालीस हज़ार आठ सौ तीस अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया था। डीएलएड 2021 के लिए परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से आवेदन के लिए दो बार तिथि बढ़ाई गई। इसके बाद भी कुल सीटें दो लाख बयालीस हज़ार दो सौ के सापेक्ष एक हज़ार नौ सौ आठ सीटें रिक्त रह जाएंगी। सवाल है कि डीएलएड के प्रति छात्रों का रुझान कम क्यों हो रहा है और बीएड का क्रेज क्यों बढ़ रहा है? इसके संबंध में अगर आपको जानकारी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अपनी राय विस्तृत तौर पर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। कि चयन प्रक्रिया शुरू करने से पूर्व तय की जाए समकक्ष योग्यता की अर्हता, ऐसा हाईकोर्ट ने कहा है। समकक्ष योग्यता वालों को नियुक्ति देने की मांग खारिज। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रदेश के मुख्य सचिव को निर्देश दिया है कि वह यह सुनिश्चित करें कि राज्य के सभी सरकारी विभाग व एजेंसियां अपने यहाँ की चयन व नियुक्ति नियमावली के अनुसार यह तय करें कि किसी भर्ती के लिए निर्धारित योग्यता में उसके समकक्ष योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों को शामिल किया जाएगा या नहीं। कोर्ट ने कहा है यह बात चयन प्रक्रिया शुरू करने से पूर्व तय कर ली जाए। कोर्ट ने लोक सेवा आयोग को भी निर्देश दिया है कि वह सुनिश्चित करें कि नियुक्ति के नियम अर्हता तय करने में समकक्ष या उच्च योग्यता को शामिल करते हैं या नहीं। कोर्ट ने मुख्य सचिव व लोक सेवा आयोग के सचिव से इस आदेश के अनुपालन में एक माह में हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा है। मैं आपसे बताना चाहता हूं कि कोर्ट ने कहा है कि जो आप नोटिफिकेशन जारी करते हैं, विज्ञापन जारी करते हैं, उसमें इस बात का जिक्र होना चाहिए किसे शामिल किया जाएगा और किसे नहीं किया जाएगा, कौन सी डिग्री मान्य होगी, कौन सी समकक्ष डिग्री मान्य होगी, कौन सी नहीं मान्य होगी। पहले आप इस बात का जिक्र कर दें जिससे बाद में विवाद ना हो। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, समकक्ष योग्यता वालों को चयन में शामिल करने से इनकार। कोर्ट ने सहायक समीक्षाधिकारी व समीक्षाधिकारी भर्ती में ओ लेवल के समकक्ष योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों को चयन प्रक्रिया में शामिल करने की मांग को लेकर दाखिल दर्जनों याचिकाओं को खारिज कर दिया है। याचीगण का कहना था कि उनके पास ओ लेवल प्रमाण पत्र के समकक्ष या उससे उच्च योग्यता के प्रमाण पत्र हैं। इससे पूर्व भी सहायक समीक्षाधिकारी नियुक्ति में ओ लेवल प्रमाण पत्र के समकक्ष योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों को शामिल किया गया था। इस बार भी समकक्ष या उच्च योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों को नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल किया जाए। लोक सेवा आयोग का कहना था कि इस संबंध में तीन सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी ने विचार करने के बाद N I E L I T द्वारा जारी, उसके द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा जारी ओ लेवल प्रमाण पत्र के अलावा अन्य किसी डिग्री, डिप्लोमा या प्रमाण पत्र को समकक्ष मानने से इनकार कर दिया है।
तो याचिका खारिज कर दी गई है। अब देखते हैं इसे आगे चुनौती दी जाती है या नहीं, यह देखने वाली बात होगी। फिलहाल हाई कोर्ट ने बहुत बड़ा झटका दिया है। अगली खबर की फर्जी शिक्षकों की धरपकड़ जारी, कई जिलों में तेज हुई छानबीन, जल्द अन्य पर कसेगा शिकंजा। फर्जी डिग्री से नौकरी दिलाने में पीएनपी लिपिक भी गिरफ्तार। आपको मालूम होगा कि पीएनपी के द्वारा ही सारी प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाता है, चाहे डीएलएड हो चाहे टेट हो इत्यादि। तो आपको मालूम होगा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में बहुत बड़ा आरोप लगा था। जब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का रिजल्ट घोषित किया गया कि 150 में से 142 पा गए, 140 पा गए, एक सौ उनतालीस पा गए, कैसे पाए? जो पीएनपी में दलाल बैठे हुए हैं, जो पीएनपी के भ्रष्ट कर्मचारी हैं, जैसा कि एक पकड़े गए हैं, इन्हीं के द्वारा ऐसा किया जाता था। तो आरोप लगना तय था और यहाँ पर बताया गया कि 100 से अधिक फर्जी शिक्षकों पर कानूनी शिकंजा जल्द कसने वाला है। तो अब देखना होगा कि कौन-कौन और पकड़े जाते हैं, क्या खुलासा होता है। फिलहाल जो इस तरह की हरकत करें उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और जो शिक्षक बनकर बैठे हैं फर्जी डिग्री से उनकी रिकवरी भी होनी चाहिए। अगली खबर यूपी टीईटी 2021 को लेकर है। यूपी टीईटी 2021 का प्रस्ताव शासन को भेज दिया गया है। परीक्षा किस महीने कंडक्ट कराई जाएगी इसके संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले ही आपको जानकारी दी गई थी। आपको बता दें 28 नवंबर 2021 को यूपी टीईटी कराने का प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। बेसिक शिक्षा मंत्री ने लौटाया था 19 दिसंबर 2021 का परीक्षा प्रस्ताव। नई तिथि पर मंत्री लेंगे अंतिम फैसला। आपको बता दें ये पहले 19 दिसंबर का प्रस्ताव भेजा गया था और मेरे द्वारा आपसे बताया गया था कि मंत्री जी ने जो बैठक की थी 7 अगस्त 2021 को, उसमें इस बात पर निर्णय हुआ था कि विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, उससे पहले यूपी टीईटी की परीक्षा करा ली जाए, क्योंकि कभी भी आदर्श आचार संहिता लागू हो सकती है। तो सवाल है, क्या 28 नवंबर की परीक्षा तिथि पर शासन के द्वारा मंजूरी दी जाएगी? तो मंजूरी किस तारीख को मिलेगी, किस दिन मिलेगी, आज शाम तक मैं आपको जानकारी दे दूंगा। नोटिफिकेशन कब तक आएगा, आज शाम तक मैं आपको जानकारी दे दूंगा। 28 नवंबर के संबंध में कल ही मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई थी। इसके पहले 15 से 30 नवंबर का जिक्र मेरे द्वारा कई वीडियो में किया गया है। साक्ष्य के रूप में वीडियो चैनल पर अपलोड है, चैनल पर जाकर वीडियो को देख सकते हैं। जो बताता हूँ सो फिर भी ऑथेंटिक बताता हूँ। ऑथेंटिक जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ भी सकते हैं। अगली खबर जीआईसी प्रवक्ता भर्ती परीक्षा को लेकर है। जीआईसी प्रवक्ता भर्ती परीक्षा आज परीक्षा के लिए रोडवेज ने लगाई अतिरिक्त बसें। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने प्रवक्ता राजकीय इंटर कॉलेज के लिए प्रारंभिक परीक्षा 2020 रविवार को आयोजित की है। यह भर्ती परीक्षा 16 विषयों में 1473 पदों के लिए होगी। इसमें पुरुष के नौ सौ इक्यानवे एवं महिला के चार सौ बयासी पद हैं। इसके लिए प्रदेश के 16 जिलों में 1055 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे की पाली में होगी। इसके लिए चार लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ सत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। तो आज परीक्षा होगी, पूरी तैयारियां हैं, बसें भी लगाई गई हैं जिससे आपको कोई भी दुविधा ना हो।
अगली खबर की आ गई स्नातक प्रवेश की मेरिट वेबसाइट पर अपलोड की गई लखनऊ विश्वविद्यालय में बीए, बी कॉम, बीएससी की लिस्ट। तो आप लोग जाकर लखनऊ विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं, मेरिट को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं कि आप मेरिट में शामिल हैं या नहीं हैं। अगली खबर की छात्रवृत्ति को लेकर, छात्रवृत्ति के लिए 21 अक्टूबर 2021 तक करें आवेदन। लखनऊ में पढ़ रहे और नए विद्यार्थी 21 अक्टूबर 2021 तक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। उन्हें scholarship UP dot G O V dot in website पर फॉर्म ऑनलाइन भरना होगा। लखनऊ विश्वविद्यालय कुल सचिव विनोद कुमार सिंह ने बताया कि छात्रवृत्ति के लिए पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक और सामान्य वर्ग के विद्यार्थियों के अभिभावक की वार्षिक आय दो लाख और एस सी एस टी के विद्यार्थियों की अभिभावक की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए होनी चाहिए, तभी आपको छात्रवृत्ति मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। अगली खबर पॉलिटेक्निक परीक्षा को लेकर है। पॉलिटेक्निक परीक्षा देने से रोके गए आठ हज़ार छात्र। आपको बता दें, पॉलिटेक्निक की चल रही सेमेस्टर व वार्षिक परीक्षाओं में समूह नकल उजागर होने के बाद दाखिले में मनमानी का मामला सामने आया है। कई कॉलेजों में फार्मेसी के प्रथम वर्ष में आठ हज़ार से ज़्यादा छात्रों को मनमाने तरीके से प्रवेश देने का खुलासा हुआ है। मामले का खुलासा होने पर प्रौद्योगिकी शिक्षा परिषद ने इन छात्रों को वार्षिक परीक्षा में शामिल होने की अनुमति नहीं दी है। हालांकि कोर्ट का आदेश लेकर पहुंचे छात्रों को परीक्षा में शामिल होने की सशर्त अनुमति दी गई है। अगली खबर दिल्ली विश्वविद्यालय की है। अगले हफ्ते जारी हो सकता है कट ऑफ शेड्यूल। मैं आपसे बताना चाहता हूं कि जो जानकारी मिली है कि 22 सितंबर से लेकर 27 सितंबर के बीच जो है कट ऑफ शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। अगली खबर की मेडिकल कॉलेज के शिक्षक 70 साल में होंगे सेवानिवृत्त, जिसके संबंध में सरकार के द्वारा प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। यूपी के सभी मेडिकल कॉलेजों में शिक्षकों की सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ से बढ़ाकर 70 साल करने की तैयारी है। सरकार जल्द ही कैबिनेट में प्रस्ताव रखेगी। अगली खबर की पॉलिटेक्निक संस्थानों में अब सीधी भर्ती नहीं। आपको बता दें कि प्रदेश के पॉलिटेक्निक संस्थानों में अब सीधी भर्ती नहीं होगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से भर्ती के लिए जारी नए विज्ञापन में स्पष्ट कर दिया गया है कि अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा देनी होगी। परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को इंटरव्यू में शामिल किया जाएगा। इसके लिए आयोग ने उत्तर प्रदेश प्रौद्योगिकी शिक्षा अध्यापन सेवा परीक्षा 2021 की तिथि भी जारी कर दी है, जो कि 12 दिसंबर 2021 प्रस्तावित है। पुराना विज्ञापन निरस्त होने से ओवर एज अभ्यर्थियों को भी झटका लगा है। अगली खबर है कि पहले दिन बाईस फीसदी अभ्यर्थियों ने छोड़ी अंक सुधार परीक्षा। यूपी बोर्ड 2021 की अंक सुधार परीक्षा शनिवार से शुरू हुई। पहली पाली में हाई स्कूल और दूसरी पाली में इंटरमीडिएट हिंदी विषय का प्रश्न था। पहले ही दिन हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के मिलाकर बाईस दशमलव इक्यानवे फीसदी अभ्यर्थियों ने परीक्षा को छोड़ दिया है। अगली खबर एकेटीयू की है। एकेटीयू के द्वारा बी फार्मा सेकंड ईयर का परिणाम जारी कर दिया गया है। आप लोग एकेटीयू के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर परिणाम को देख सकते हैं। अगली खबर पीएचडी प्रवेश परीक्षा को लेकर है। पीएचडी प्रवेश परीक्षा में बयासी फीसदी छात्रों की रही उपस्थिति। आपको बता दें, एकेटीयू के पीएचडी पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए शनिवार को प्रवेश परीक्षा हुई। एकेटीयू के डीन G S R professor M K Dutta ने बताया कि पीएचडी पाठ्यक्रम फ़ेज़ वन में प्रवेश के लिए तीन सौ तिहत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। प्रवेश परीक्षा के लिए लखनऊ में बी I E T व नोएडा में जे एस एस को परीक्षा केंद्र बनाया गया था। लखनऊ केंद्र पर दो सौ उन्यासी अभ्यर्थियों में से दो सौ बत्तीस अभ्यर्थी उपस्थित रहे। नोएडा केंद्र पर चौरानवे अभ्यर्थियों में से छिहत्तर अभ्यर्थी उपस्थित रहे। बयासी फ़ीसदी उपस्थिति रही। उन्होंने बताया कि प्रवेश परीक्षा के कुछ देर बाद ही प्रश्न पत्रों की उत्तर कुंजी भी विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। अगली खबर, अनुदेशक बनने के लिए अनिवार्य होगी सी I T S. आपको बता दें, राजकीय प्रौद्योगिकी संस्थानों में अनुदेशक बनने के लिए अब क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम करने वाले अभ्यर्थियों को ही मौका मिलेगा। वहीं पदोन्नति में बीटेक डिग्री धारकों को भी मिलने वाले पच्चीस फ़ीसदी आरक्षण को भी वापस ले लिया गया है। अब इन संस्थानों में कार्यरत बीटेक डिप्लोमा या आईटीआई उत्तीर्ण अनुदेशकों को वरिष्ठता के मुताबिक ही पदोन्नति होकर फोरमैन बनने का मौका मिलेगा। इस संबंध में व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विकास सचिव ने आदेश जारी कर दिया है। अगली खबर प्रवक्ता भर्ती को लेकर, प्रवक्ता भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा आज। अगली खबर की चयनित जेल वार्डरों का प्रशिक्षण शुरू। आपको बता दें, जेल विभाग में हाल ही में भर्ती हुई जेल वार्डरों का प्रशिक्षण शुरू हो गया है। इन्हें पहले चरण में 45 दिन का प्रशिक्षण जेलों में दिया जा रहा है। दूसरे चरण में साढ़े चार महीने की ट्रेनिंग पुलिस प्रशिक्षण केंद्रों पर होगी। डीजी जेल आनंद कुमार ने बताया कि हाल ही में तीन हज़ार छः सौ अड़तीस जेल वार्डर की भर्ती की गई थी। इसमें से दो हज़ार छः सौ चौवालीस पुरुष जेल वार्डर और पाँच सौ छियासठ महिला जेल वार्डर को नियुक्ति पत्र दिया जा चुका है। नियुक्ति पत्र पाने वालों में से एक हज़ार तीन सौ सड़सठ पुरुष जेल वार्डर और चार सौ चौवन महिला जेल वार्डर ने आवंटित कारागारों में प्रारंभिक परीक्षण के लिए ज्वाइनिंग दे दी है। अगली खबर सी टेट 2021 को लेकर है, जिसके नोटिफिकेशन के संबंध में इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत पहले ही जानकारी दी गई थी। आपको मालूम होगा कि 14 से दो दिन ज़्यादा हुआ है, 16 सितंबर। और मैं आपको बता दूं, इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था कि 7 से लेकर 14 सितंबर के बीच नोटिफिकेशन जारी होगा, माइनस प्लस दो, तो 16 सितंबर होता है, 18 को आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल गया है। तो दो चार दिन इधर उधर हो सकता है, क्योंकि सीबीएसई के माध्यम से जो जानकारी दी गई थी वह लगभग 20 दिन पहले दी गई थी और 20 दिन पहले मेरे द्वारा आपको जानकारी दे दी गई थी। और मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि मॉक टेस्ट तैयार हो रहा था, जिसके कारण विलम्ब हो गया। मॉक टेस्ट तैयार है, आपको एक बार ट्रायल करने का मौका मिलेगा, टेस्ट देने का मौका मिलेगा। आखिरकार आपकी बार जो ऑनलाइन मोड से परीक्षा होने जा रही है उसका पेपर कैसा रहेगा। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, 20 सितंबर से ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी। 16 दिसंबर से लेकर 13 जनवरी तक होगा आयोजन परीक्षा का, जो कि ऑनलाइन मोड से होगा। देश के विभिन्न शहरों में इस परीक्षा को कंडक्ट कराया जाएगा। अगली खबर सी टेट के लिए कल से 19 अक्टूबर 2021 तक भरे जाएंगे ऑनलाइन आवेदन। सीबीएसई ने घोषित की तिथि 20 भाषाओं में आयोजित होगी कंप्यूटर आधारित परीक्षा। तो अगर आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें और पर सेलेक्ट कर दें। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।